तो दोस्तों वेलकम्तों एतरी ज क्लासेज चलिए उस दिन हमने मेकानिक डीजल की 10 कोशिन दिये थे आज 11 कोशिन से स्क्राइट करने वारे हैं 11-20 तक के पर दिन के अगर आपको मेकानिक डीजल की जो हमारे फुशन थे अगर में की पीडिय फॉर्म चाहिए तो आप लिंक देखा है उस लिंक से आप डाउंडोड कर सकते हैं और आज में दिस्क्रिप्शन लिंग या फिर कॉमेंट के अंदर इसके इंग्लिश और हिंदी दौनों के कोश्चन जो है अप्लोड कर दूगा पुरानी वाली वीडियो में इंग्लिश के कोश्चन अप्लोडेड है में हिंदी के भी करूंगा जंदी और आज वाले वीडियो के अंदर दौनों ही कोश्चन जो है आपके वह अप्लोड करते हुआ तो चलिए स्टार्ट करते हैं इन्हाद कोश्चन नमोर 11 इंटर्नल कमर्शन इंजन में सक्शन स्ट्रॉक के दौरान कौन सी संकिरिया होती है वाई के दौन कंदार्यकर में पिसे नगोता है तर प्याइव सक्षण नोर्ण द्यूस करते हैं जब सक्षण इंजरे करें में अप्लोड तो सबसे बहुत आप सवाल के उपर ध्राद देंगे तो सवाल में इनोंने पूछा है आइसी इंजियन इसके बार में इंटनल कंपर्शन इंज वाल जैसा कि मैं प्रीवर्स डिस्कस कर चुका हूं कि आई-सी इंजल की दो की पिरकारग्य थी तो सबस्क्राइब तो सबस्क्राइब के इस पार कर रहे हैं यानिकी पेट्रोल जो होता है आपका वो जब सक्षिन स्टॉप के अंदर जाता है तो अंदर आने वाला आपको हमेशा इस चीज का ध्यान रहना चाहिए और आपने देखा भी होगा कि जो आपके ऐसा ही इंजन होते हैं उसके अंदर क्या लगावे रखते हैं कार्बुरेटर का काम ही क्या होता है कि वह एयर और फ्यूल के मिक्स्चर को बनाए रहे हैं वह तता जो इधन है उसका किस तरह का अब यहीं डिसकस कर लेंगे किसी दिन एक नौलिज क्लास के रिदर बही तरह से एक पैसे जोता है ठीक है पैचुरी बोला जाता है जिसको ठीक है एक मीटरिंग यह जोगा इधर एक फ्लोट वाल तक आओगा होगा निड़ वाल लगावा ठीक होगा ठीक तो इ कितनी 6-7 6-7 की दूड़ी पर बेसिकली इसको रखा जाता है ज्यादा दूड़ी नहीं होता तो ऐसा ही दिन के तरह अगर आप देख रहे हो तो एयर फ्यू पिक्सर आ रहे है और यदि में बात करता हो और तो वहां पर जब सक्शन पूर्ट आपका उपन हो रहा है तो उस तो आपको जो ऑप्शन निखाए देगा सी और डी दोनों ही ऑप्शन यहां पर सही है क्योंकि यहां पर इस पीसिफाई नहीं किया कि यह सी आई है या ऐसा ही है अगर यह स्पीसिफाई कर देते तब तो मैं सी या दी दोनों पिसी एक आप्शन में चला था ठीक है स्क्रेया और नहीं किसी टारं कर्सकते हैं और सांग कर चेंज कर दीजिए अपने खार दीजिक यहां पर इसको कि आई हम चाहुत कर दीजिए यहां पर इसको सी말 कर दीजिए भाई तो पर आपको बरिशानी नहीं आएगी अगर आप ऐसा इंजन कर देता है अंतर हो जाता है और अगर कुछ भी नहीं करते तो इस टाल आपके बहुत करें एक्जाम के इंदर प्रोशन आएगा इस यह नहीं करें बुलो यह पूछ ले वह ऐसा या यह दोनों को क्लारिफाइब करके ही पूछेंगे आपसे ठीक है तो यह था आपको 11th कुछेंगे इस का अगया C&D बोल अब बात करेंगे हैं 12th कुछेंगे कुछेंगे 12th का कहता है जिछ पार्ट उसे इंचेंगे इस इंचेंगे इस स्टोरी ऑफ एनर्जी ठीक है या लिए इंटल कॉमशन इंचन का कौन सा भाग उर्जा का बंडा कहा दाता है आप्शन चार्ज रखें आपको पहला आप्शन है क्रेंशाफ्ट दूसरा आप्श आपको यहां पर वाइब्रेशन टैप पर और फॉर्थ ऑप्शन दे रखाए आपको फ्लाइव लिए यह चार ओप्शन आपको यहां पर पर पहीं मैंसे सब कों से डिवाइस है जिसको इस टोरेंगा अटिका रहता है जो एनर्थी को स्टोर करता है उर्जा का बंडारण तो मेरा काम से भी नहीं कि आपको यह संद्धाओ कि फ्लाइव लोता है डियू ऑप्शन करेक्ट है यह तो आप लोगों में समझ माना चाहिए आगया तो आपको डेफिरेंटली आगें चीजें पीसे अब आगें सबसे में बात कि तो प्रेंट शाफ्क होती है वही यहां पर वेंग लगी उसको अब जाता है यह जो किसे निक्ट होता है कि रैंक से ग्रेंग करेंग शाफ से अब यह तक जैसे आप बोस्त विखैनिसमें में देखते हैं कुछ इस प्रकार से आपको इंटेंट इंट्सेंटर आप इंट इंटर के बारम बात करनी होती है तो यहां पर इंट्स तरह से बागती एक रैंक होती है और इस तरह सबूब तो क्रेंट एक एक ऐसा वाट है जिनका रोटेश्ट रोटेशन को सब्सक्राइब रोटेशन करता है ठीक है एक अइसा बाग है जो पिस्टन के साथ साथ खुब तो रेस्ट्रिकेट हो रहा पर तरह से ट्रेंट शाफ्ट करता है क्या तो च्रेंट अब एड़े करती है जाब कि फ्लाइब यूज़ ने जो है वह अपनी आपको चला तो समझेव शाफ्ट को सब्सक्राइब करने के लिए अजय से बच्चों को आजए से लोगों को मता नहीं होगा वाट इस बार टैमिं सब पढ़ा देते हैं कि अभी इंटेक वाल होता है कि आपने बोला जैसे किस्टन बीडिसी पहुंचा आपका उसी वक्त पे दोनों वाल जोते बंदो चुके नहीं ऐसा नहीं होता है एक जोन में इंगल्स होते हैं लगाल चीजों के लिए इसका बात करते हैं गया और चीजों के लिए वाइब्रेशिन डेंपर की यह इसको दबाना टेंप करना तो जो वाइब्रेशन को अब्सुर्ब उकर सके और उसके वाद रिजीज ना करें इस्टेंट टीक है देगे दो कंडिशन सबझें वाइब्रेशन के सब्सक्राइब ने कि इस फिरिंगे ना अगर आपको दे तो बैट्टा आया आपको मजा आया जैसे आप बैट्टे से बाहर निकले इस प्रेंग ने अगर आपकी पूरी एंड़ी को स्टोर कर रहा है इंजनका इसको स्टोरेशन अगर जिकाज इसने इनर्जी को स्टोर किया इस प्रेंडेंगे ने तो डेंपर इंजन की इनर्जी को स्टोर नहीं कर रहा है जो लगा होता है क्रेंग्शाफ्ट पर अब होता क्या है जैसे आपने आप इंजन अब कारण कर रहा है एक इंजन पहले बार बार आप पिस्टल को उपर वीच्छे करते हों चलने लाने पावर तो यह इंग इंगी बार सब्सक्राइब पावर चुनेट हो रही है बागी जो पावर स्टॉक कि इन्जन एक साथ ही आता है ना पिस्टल एक साथ आदा है सब्सक्राइब सब्सक्राइब उन्हें पूछता है तो उन्हें अपना नहीं कर सकते हैं इन चीज़ों को चलिए तो फ्लाइब नी कर रहा है इसको क्या बोला जाता है सब्सक्राइब करने के लिए करने के लिए अपने गवर्नर क्या करता है जब आपकी गाड़ी के लोट बढ़ रहा है तो इन्टर सब्सक्राइब के लिए तो पर मैंने यह बता है यह तो यह तो नहीं है और यह तो क्यूं तब तक आपके कॉंसेट कर भी खिलियर नहीं हो सकते हैं उसको ढूंगते चाहिए कुछ लॉजिकल कोशन है जैसे कि अब डिजर्टिंग की गोजमान गया इस साल को उसका क्यों पर जब तक आपके साथ क्यों है तब तक आप चीजों को समझ सकते हैं बहतर अंडस्क्राइब इनके साथ चलिए देरवा सब्सक्राइब बहुत या आसाल सा हम्रा रवाल है इस सिलेंडर के अंदर जो उच्छ स्थम सीमा होती है यानि कि हाईस्ट लिमिट है और लोएस्ट लिमिट है इनको क्या था है जिए यह आपका सिलेंडर है यह पिस्टन का कोशन है सवाज यह था आप टॉफध लोखेंगा उस्ट में सिलेंडर करें फिस्टन लोगा तो इसीग मस पर घ्या यौत ओंडर होती है तो आसे कंदीशन के प्रेंडर आला है श्रह तो कीने दोंकने प्रेंडर जिने नहीं क्या कुण ओंड इनके जहां पेंडर इस तो चाहन के क्वे temos सब्सक्राइब आप लोगो जो इसका अंसर क्या होगा ऑप्शन देख सकते हैं ऑप्शन ए एम डी सी आप्शन भी है टीसी स्टेवी सी के चे टीस आप्शन सी करें आज तो थे दम सवाल ना चलेंगे वो तीज फूशन गैस के फैनले पर पिस्टल चलता है जब यह एक्सेंशन हो रहा है थार्ड इसकी बात करना है बिसीटीर इस्ट्रॉप की जब यह सेट्ट कर रही है तो पिस्टल रहा है तो जलना तो खास आप यो चलता है देखिये फर्ड शो पहुता है श्रोप के अंतर कंवरेशन स्ट्रॉप ता पिस्टल राचुगा है तो यह नहीं थे तो रहा है पुए पर इस पार को यह देखिया आगे लगी और तिंगारी बढ़कने से क्या होगा एक तुरंत एक ब्लास्ट वाज़िक वाला राता है ब्लास्ट वार दूसे गैसिशन करन सब्सक्राइब निम्त्राइब स्ट्राइब करने लगए बैट्मिंट करें लगें देयुक्त की तरफ क्या करें टेक्स प्सेटियों कि सब्सक्राइब है और यह आप्शन पी सब्सक्राइब करें तरह की मोशन करेगा चलिए तो 14 सवाल था आपका 15 सवाल देखते हैं सब्सक्राइब करें अधिक्तम उच्कों को क्या करते हैं और ऐसा होता है वह आपके सेट बहुत सब्सक्राइब और यह सवाल इसलिए दुबारा आएंगी देखना एक सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें तो वहीं आप सब जानते हैं कि स्लेंटर के अंदर पिस्टल की गती करने करें तो टॉप डेंट का क्या का जाएगा टॉप डेंट सेंटर पंद्र में सब्सक्राइब अप्शन हो गया जो टीडी सी प्टी सी स्टॉप डॉटिकित पेसे कोई नहीं तो यह उप्शन इसका करेंट बंद्र में सवाल का अंजर क्या हो गया के इसका करेंट है तो कि अधार कि विश्यम्ट शीए अच्छा सब्सक्राइब अच्छा सब्सक्राइब तो चाहो तो एक्टीन के इंटर एक्स्पियम कर दो और चाहो तो 16 के इंटर एक्स्पियम कर दो बाद लिए रहा है ठीक है तो कोशन नुपर 60 जब पहले देखते हैं कि बीके नियत एक कोंस्टेंट दूसरा रहा है नियत आप पर पी इसे इकोल डू सुष्णी आप पर मतलब की वॉल्यूम क्या है आपकी इंट और आपकर प्र पी एंट पी चॉप सी देखिए अगर आप वोटर सैक्ल के साथ साथ इसको भी याद रहते हैं और इसको इंदर आपको कोई दिक्कत आने वली थे अब बात करते हैं नियत प्रेशर पर किसका किया जाता है यह उता है और इस सब के बाद जो आया विजल के लिए वह आपका डूबल इस तो कि दूबल कंबशन साइकल जहां पर कॉंस्ट प्रेशर और प्रेशर कौश्ट बाद दोन और किया था किया तो इस तरह कि सवारा सकते हैं तो ओटो साथिक्ल को इस प्रेशन आ जाता है डैस्फ भाइवां पर कमश्ट जो होता रिसको वह तो आपका आपका ऊप्शेंट ठीज यह को जाए अब बात करेंगे का सब्सक्राइब कि अब एर कि एधर इंजेक्षन का इदि इंजेक्षन फिलिंद कब योग है जाता है कुशन देख लेना कैसा है कुशन इंगिश्चों क्या बोलता है इंगिश्च में कुश्चन है कि फ्यूल इंजेक्शन इस यूज्ट इन डिश्ट क्या नहीं किया जाता है तो ऑप्शन भी गलत है जी के लिए और का उप्शन की हो दो रहे है इंटर्शाल के बढ़ने कैम या बढने पर आम आउंट तो बाले से प्रेह मोर टीक है ते मोटर भी आपकी गलाज सिए और गराइगा भी गलाएग से उप्षिन क्या से इस्टेम होता है प्लगे होएं और को तो और दों कुछ है निगा है कि आपका बिंदर निल ना ठीक के बेचे न चाहिए रिख्राइब मना जाता है व्लीड का सुझ धाने से थो चैंबर वह किसमें आरा है वी शेप के दरा कितन हो तो बनोनिटिपीड आए तो बनाने तो यह तो यह था यह था आपका इतना सब्सक्राइब अब यह था इस तो नहीं कर रहा है अपनी दिसी से अब देख सकते हैं तो फ्यूल इंजेक्शन लगे हुए तो इसके लिए फ्यूल को पूँचा सके तीके ना इसलिए फ्यूल इंजेक्शन पंके जिस जीजल इंजल इंजल ठीके बच्चों कुछिन नमबर 13 चले दोस्तों अठारवा कुछिन देखो मैंने डाइगरम बना दिया है अठारवा कुछिन है कैंठ्ophy प्रोसेस बल इन ओटोशाइकल रीपर्जेंट एक से दू जो प्रोसेस है एक ओटोसाइकल के अंदर वो क्या रीपर्जेंट कर रहा है जो गीवण फिगर है इसके अंदर चार ओप्षयन दे रखे हैं आपको पहला ओप्षयन है सक्षन दूसरा option है compression, तीसरा है power और चौथा आपको दे रखा है exhaust, यह चार आपको option है यहाँ पर, मिले रपी मतलब power तो तेखिये, हम adding डालिए auto cycle auto cycle कौन सा है? petrol engine के लिए अब petrol engine के लिए हम किसका यूज़ कर रहे है, auto cycle का यूज़ कर रहे है यह बात अपनी हाथ के लिए, इसके लिए चार compression का मतलब कै है संपीर अब जो process है आपका 2 से 3 3 से 4 और 4 से 1 यहाँ पर अपने cycle 1 से start कर रहे है ना उसकी बात कर रहा अगर यहाँ पर numbering change हो जाए तो भी परेशान हो नहीं बात नहीं है अगर यह मैं इसको 1 नाम देदू इसको 2 नाम देदू इसको 3 नाम देदू इसको 4 नाम देदू तो भी परेशान हो नहीं कोई बात नहीं एक और बात ध्यान रखना कि यह theoretical cycle है actual cycle नहीं actual cycle थोड़ा सा अलग होता है ठीक है actual cycle थोड़ा सा अलग है 2 से 3 जो आपका process चल रहा है वो आपको दिखाए देगा कैसा है यहाँ पर pressure increase हो रहा है एक constant volume बचल रहा है तो 2 से 3 जो है वो है आपका constant volume मतलब नियत आयतन ठीक है और constant volume पर क्या होगा compression के बाद heat addition constant volume heat addition अब बात करता हूँ 3 से 4 की 3 से 4 में आपको दिखाए देगा कि pressure जो है वो decrease हो रहा है क्या हो रहा है pressure decrease हो आप देख सकते हो प्रेशर उपर बढ़ता है नियुश चीज़ रहा है पर volume increase हो देफिनेटली expansion हो रहा होगा तो यह expansion कौन सा है adiabatic adiabatic expansion process adiabatic मतलब रूदूश adiabatic का वैसे मतलब क्या होता है heat transfer from the surrounding कितनी हो जाती है 0 surrounding के साथ आसपस के साथ वह heat transfer नहीं कर रहा है ठीक expansion और फिर force 7 देखिए force 7 आपको दिखाए देगा volume क्या है आपकी constant volume v4 will be close to v1 तो यह constant volume cycle है और यहाँ पर हो क्या रहा force 7 में constant volume heat rejection constant volume पर heat को reject क्या रहा है तो यहीं देखा जाए तो किस तरह से चल रहा है जो इन्होंने पूछा है क्या इन्होंने पूछा है हमसे 1 to 2 का पूछा है न हाँ 1 to 2 पूछा तो 1 to क्या है 1 to क्या है आपको दिखाए देखा 1 to जो process है वो आपका कौन सा है idiotic compression process यानि कि B option इसका correct कैसे होगा पहले सक्षें हुआ 1 पर ठीक है इन्लेट वॉल आपका ओपन था piston गया TTC से BTC की तरफ सारा का सरा एरफिल मिक्चर अंदर आ है अब 1 से 2 तक piston ने इन्लेट और आउटले डान वाल क्या होगे बंद होगे piston BTC से TTC की तरफ जा रहा है कम्प्रेशन हो और यह यह, और यह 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 पर रूप के प्रेशर करना और डिक्रीज करना क्या कहला था है फिर बात करता हूं 2 से 3 तो आप देखो के वाल्यूम कॉंस्टैंट है प्रेशर को प्रेशर को इंग्रीस को ने हुआ है श्रुक प्रेशर जो उल्फी का लियृन करगें यह रहा है जाने लगालों थो सबकttर में और धिंट को क्या ह Holz यह सब्सक्रेश श्तकर करना स्टाट क्या तो गैसे का प्रेशर कम हुआ और वोल्यूम बढ़ गी देखो वोल्यूम बढ़ रही है इस डाइशन में बढ़ती है वोल्यूम बढ़ रही है बढ़ रही है विल्कुल बकाई है ठीक है तो 3 से 4 में वोल्यूम ने बढ़ना स्टार्ट कर दिया है और 4 to 1 में क्या हुआ जितनी भी आपक कि जो gases थे वो सारी क्या चलेगी बाहर जाने स्टार्ट होगी एक constant volume पर पिस्टल रुखा हुआ है तो constant volume पर heat rejection तो जो 1 से 2 है वो क्या बता रहा है यहां पर compression बताना है क्या बता रहा है compression तो 18th question का answer क्या हो गया चले 19th question देखते हैं question number 19 fuel used in SI engine SI engine के अंदर कौन सा fuel यूज़ किया रहा option A petrol option B gas option C diesel option D AFM तो SI engine के अंदर fuel कौन सा यूज़ हो रहा है AFM नहीं fuel तो petrol यूज़ हो रहा है petrol यूज़ हो रहा है अगर कोई पूछले आप से working fluid यानि कारे कारी द्रब used in SI engine और CI engine और IC engine वो क्या होती air दोनों के अंदर working fluid दोनों के अंदर क्या है air है fuel क्या है SI के लिए petrol CI के लिए diesel तो आप AFM नहीं लिखेंगे यहाँ पे air fuel mixture नहीं लिखेंगे ठीक है बच्चो चले तो 19 वा जो सवाल है उसका आंसर होगे आपका यहां पे क्या और question number 20 है question number 20 के अंदर इस तरह से आपको एक पहले ही space मिल जाएगा खालिस्तान और लिखा हुआ है is burnt in CI engine जलाया जाता है but in CI engine जलाया जाता है तो यह तो बेसिक सी बात है तो यह अंसर इसका है यहां पे हो गया ठीक है तो आज हमने 10 question और की टोटल हमारे 20 question हो चके और मेरे पास जैसे question आएंगे मैं और करवाता रहूंगा ठीक है तो मेगनिक डिजल के यह कुछ questions थे बच्चों की demand आ रही है फेटर के लिए और RAC के लिए तो बहुत जल्दी फेटर और RAC के भी जो चैप्टर है वो पढ़ाया जाएंगे फेटर के लिए जो demand आ रही है वो किसकी आ रही है अब्रिकेशन और कूलिंग सिस्टम वाली कि तो वह भी मैं बहुत जल्दी उसको भी करवाया जाएगा और जैसे questions और आते रहेंगे यहां पर मैं आप लोगों के लिए वीडियो जो है वो बनाता रहूंगा दूस्तों ठीक है चलिए थैंक्यू सो मच आज के लेक्चर के लिए और लाइक करना सब्सक्राइब करना और शेयर करना